आप सबको मेरा नमस्कार जयभीम दोस्तों। आज आप देखने वाले हैं इस विडियो में कि मैंने अपने बेटी की तैयारी कैसे की, क्योंकि उसे ड्यूटी ज्वाइन करना है। तो फटाफट मैं सुबह जल्दी उठ गई और जल्दी उठने के बाद में मैंने नहाया और नहाने के बाद में फिर मैंने सोचा फटाफट टिफ़िन बना देती हूँ। तो मैंने दो चार टमाटर काटे और टमाटर की चटनी बनाई और कुछ पराठे सेक दिए, क्योंकि रात में उसे ना खाना है, क्योंकि शाम के पाँच बजे की ट्रेन है, इसलिए उसने कुछ खाया भी नहीं था, क्योंकि सफ़र में वो ज़्यादा कुछ खाती नहीं है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा टिफ़िन बना देती हूँ ताकि वो टाइम मिले तो वो खा सके। और उसके बाद में फिर टिफ़िन बनाने के बाद में फिर मैं फटाफट रेडी होने लग गई और उसे भी कहा मैंने कि तैयारी कर लो फटाफट, क्योंकि उसने भी पहले तैयारी नहीं की थी क्योंकि उसको टाइम ही नहीं मिल पाया था ना, तो इसलिए वो भी तैयारी अपनी तैयारी में लग चुकी है। और देखो मैं भी अपनी तैयारी में लग गई हूँ, क्योंकि फटाफट, क्योंकि पहले पूरी तैयारी हमें ही करना रहता है, पूरा सामान वगैरह चेक करना, कुछ भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि काफ़ी दिनों के लिए जा रही है, कब आना होता है या नहीं आना होता है। उसके लिए मैं फटाफट पहले रेडी हो गई और रेडी होने के बाद में मैंने सारे उसके बैग वगैरह चेक किए और चेक करने के बाद में फिर जो कुछ भी बचा कुचा रहता है तो वो सारी चीज़ें हम लोग ध्यान से रख देते हैं ताकि उनको कोई ज़्यादा बाद में परेशानी ना हो करके। इसलिए मैंने फटाफट रेडी होने के बाद में मैंने सोचा कि उसकी तैयारी भी कर देती हूँ, क्योंकि तैयारी करने को भी समय लगता है और फिर हमको ना समय के पहले निकलना था, क्योंकि हमको वहाँ पहुँचने के लिए तीन घंटे का समय लगता है। तो देखो अब हम फाइनली निकल चुके हैं घर से। और ये देखो, ये मैं दिखा रही हूँ आपको, अभी बरसात का मौसम है ना, ये तालाब वगैरह भी है हमारे यहाँ और पूरे हरा भरा एरिया है, कितना अच्छा लग रहा है यहाँ से जाने में। बहुत दिनों बाद में हम लोग भी इधर आए हैं, इसलिए अच्छा लग रहा है। तो ये देखो, ये ऐसी सारी दुकानें वगैरह हमारे इधर लगी रहती है। वैसे तो सारी दूर लगी रहती है, लेकिन हमारे इधर की कुछ विशेष दुकानें रहती है। चलो देखिए, हम लोग आ ही गए हैं रेलवे स्टेशन पे। ये इटारसी है दोस्तों, यहाँ से हमें ट्रेन पकड़ना था, तो हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ रेलवे स्टेशन पर। और थोड़ा वेटिंग रूम में हम लोग पहुँच गए, थोड़ा फ्रेश वगैरह होंगे। और फ्रेश होने के बाद में अभी थोड़ा सा ट्रेन को टाइम भी था, तो हमने सोचा कि थोड़ा वेट कर लेते हैं यहीं पर। और वेट करने के बाद में फिर थोड़ा दस पंद्रह मिनट का टाइम था, तो हम लोग वेट कर ही रहे थे कि उतने में ट्रेन आ गई। और आने के बाद में फिर जैसे ही हमको याद आया कि हमें थोड़ा सा कुछ स्नैक्स वगैरह लेना था सफ़र के लिए, क्योंकि वैसे टाइम पास के लिए हमको लेना रहता है। तो ये देखो हम लोग स्नैक्स वगैरह हमने थोड़ा सा ले लिए हैं उसके लिए, क्योंकि अकेली रहती है, कोई बात करने वाला भी नहीं रहता है ना, तो इसलिए सोचा कि थोड़ा बहुत कुछ रख लेते हैं। तो देखो ये ट्रेन भी आ चुकी है दोस्तों और वो ट्रेन में मैंने अपनी बेटी को विदा कर दिया। बहुत रोना आ रहा है लेकिन क्या करें नौकरी है ना जाना पड़ेगा। जितनी खुशियाँ बेटियाँ देती है ना उतना ही दुख भी होता है दोस्तों। नमस्कार जयभीम। आपको ये वीडियो कैसे लगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। नमस्कार।